हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके अपने educational YouTube channel SKD zone में। हम लोग पढ़ रहे हैं Human Reproduction यानी मानव जनन। इस चैप्टर के अंतर्गत पिछले वीडियो में हम लोगों ने Oogenesis यानी अंडजनन को डिटेल में डिस्कस किया था। उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और आई बटन पे मिल जाएगा, वहां जाकर के आप उसे डिटेल में पढ़ सकते हैं। और इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे menstrual cycle यानी आवर्त चक्र को। एक चीज़ समझ लीजिए कि यह जो टॉपिक है ना आवर्त चक्र, इसको समझने के लिए आपको सबसे पहले Oogenesis को समझना पड़ेगा। तो अगर आपने अब तक Oogenesis को नहीं पढ़ा है तो आपके लिए अच्छा यही होगा कि पहले आप इस चैप्टर के पिछले वीडियो को देख लीजिए जिसमें हम लोगों ने Oogenesis यानी अंडजनन को डिटेल में डिस्कस किया था। उसके बाद आपके लिए ये टॉपिक आवर्त चक्र बहुत आसान हो जाएगा। ठीक, अब क्या है कि इस टॉपिक को यानी आवर्त चक्र को हम लोग दो वीडियो में कंप्लीट करेंगे। पहले वीडियो में यानी इस वीडियो में हम लोग सबसे पहले डिस्कस करेंगे हार्मोनल कंट्रोल ऑफ Oogenesis को, और फिर हम लोग आवर्त चक्र के कुछ बेसिक पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे, और फिर अगले वीडियो में ग्राफ के द्वारा, डायग्राम के द्वारा हम लोग डिटेल में समझेंगे आवर्त चक्र को। ठीक, तो चलिए बिना किसी देर के चलते हैं अपने क्लासरूम में और डिस्कस करते हैं menstrual cycle को। Menstrual cycle यानी आवर्त चक्र को समझने के लिए हमें सबसे पहले अंडजनन का हार्मोनल नियंत्रण यानी हार्मोनल कंट्रोल ऑफ Oogenesis को समझना पड़ेगा। आप इसे आवर्त चक्र का हार्मोनल नियंत्रण भी कह सकते हैं, क्योंकि वास्तव में Oogenesis और menstrual cycle ये दोनों ही प्रक्रियाएं साथ-साथ चलती हैं। अभी धीरे-धीरे हम लोग जब आवर्त चक्र को आगे समझना शुरू करेंगे तो ये सारी चीजें क्लियरली समझ में आ जाएंगी। ठीक, तो चलिए सबसे पहले हम लोग डिस्कस करते हैं अंडजनन का हार्मोनल नियंत्रण। इसके अंतर्गत हम लोग ये देखेंगे कि वो कौन-कौन से हार्मोन्स हैं जो अंडजनन को या कह सकते हैं आवर्त चक्र को नियंत्रित करते हैं। ठीक, तो सबसे पहले कहानी शुरू होती है हाइपोथैलेमस ग्लैंड से। हाइपोथैलेमस ग्लैंड जो कि ब्रेन के अंदर पाए जाने वाला एक ग्लैंड है, जो रिलीज करता है एक हार्मोन जिसका नाम है GnRH। फुल फॉर्म है गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन। तो इसका नाम पहले लिख लेते हैं, गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन यानी GnRH। कौन स्रावित करता है? हाइपोथैलेमस ग्लैंड जो कि ब्रेन के अंदर उपस्थित होता है। ठीक, अब क्या है कि यह GnRH यह प्रेरित करता है एंटेरियर पिट्यूटरी ग्लैंड को।
पिट्यूटरी ग्लैंड यह भी ब्रेन के अंदर ही उपस्थित होता है और इसके दो लोब होते हैं, एंटेरियर लोब और पोस्टेरियर लोब। तो यहाँ एंटेरियर लोब की बात हो रही है, ठीक। तो क्या हुआ कि यह GnRH जो स्रावित हुआ हाइपोथैलेमस ग्लैंड से, यह प्रेरित करता है एंटेरियर पिट्यूटरी ग्लैंड को, जिसके फलस्वरूप यह एंटेरियर पिट्यूटरी ग्लैंड दो प्रकार के गोनाडोट्रोपिन हार्मोन रिलीज करता है, स्रावित करता है। और वो कौन-कौन से हैं? FSH यानी फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन और दूसरा है LH यानी ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन। क्लियर? अब क्या है, हाँ ये चीजें, ये जो नाम दिख, दिख रहा है ना, ये पहले भी आया था। स्पर्मेटोजेनेसिस का जब हार्मोनल कंट्रोल हम लोग देख रहे थे, पढ़ रहे थे, वहां भी ये नाम आए थे सारे के सारे, ठीक। तो अगर उसको आप लोगों ने पढ़ा है तो ये सारी चीज़ें बहुत ही ईजिली समझ में आ रही होंगी, ठीक। तो कहानी कहाँ तक आई है कि हाइपोथैलेमस थैलेमस ने स्रावित किया GnRH को, GnRH ने प्रेरित किया एंटेरियर पिट्यूटरी ग्लैंड को, और उसके प्रभाव में इसने दो प्रकार के गोनाडोट्रोपिन हार्मोन को रिलीज किया, स्रावित किया, जिसका नाम है FSH और LH, ठीक। अब एक एक को देखते हैं। तो अब क्या है कि ये FSH जो है फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन, इसके प्रभाव से ओवेरियन फॉलिकल्स की वृद्धि होती है। ओवेरियन फॉलिकल्स क्या होते हैं, जिसको हम लोगों ने Oogenesis में बहुत ही डिटेल में पढ़ा था। Primary follicles, secondary follicles, tertiary follicles, Graafian follicles. तो ये सारी संरचनाएं क्या होती हैं, कैसे कैसे बनती हैं, उन सभी चीज़ों को हम लोगों ने Oogenesis में बहुत ही डिटेल में पढ़ा था, ठीक। तो उन्हीं की बात हो रही है। तो वास्तव में ये FSH वो हार्मोन है जिसके प्रभाव में उन फॉलिकल्स की वृद्धि होती है। यानी कैसे होती है, प्राइमरी से सेकेंडरी फॉलिकल का बनना, सेकेंडरी फॉलिकल से टर्शियरी फॉलिकल बनता है, फिर अंततः मैच्योर फॉलिकल या ग्राफियन फॉलिकल का निर्माण होता है। तो यही बात हो रही है, उनकी वृद्धि होती है धीरे धीरे, ठीक। किसके प्रभाव में? FSH के। अब क्या है कि इस FSH के प्रभाव में जब फॉलिकल्स की वृद्धि हो रही होती है तो वो फॉलिकल्स एक हार्मोन रिलीज करते हैं जिनका नाम है estrogen. यानी हम ये कह सकते हैं कि FSH के प्रभाव में ओवेरियन फॉलिकल्स की वृद्धि होती है और उसी के प्रभाव में ये ओवेरियन फॉलिकल्स जो होते हैं ये एक हार्मोन स्रावित करते हैं जिसका नाम है estrogen, ठीक। अब क्या है कि ये estrogen क्या काम करते हैं कि LH के सिक्रीशन को प्रेरित करते हैं। LH का सिक्रीशन कहाँ से होना है? एंटेरियर पिट्यूटरी ग्लैंड से, देख रहे हैं, ठीक। तो यानी कि सीधा सीधा कि ये estrogen hormone anterior pituitary gland पर प्रभाव डालते हैं, प्रेरित करते हैं उसको, जिससे LH हार्मोन का स्राव होता है। क्लियर है यहां तक? अब आते हैं इधर। इधर क्या है, जो दूसरा गोनाडोट्रोपिन हार्मोन है, इसके द्वारा एंटेरियर पिट्यूटरी ग्लैंड द्वारा स्रावित हुआ है, वो है LH यानी ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन। ये क्या करता है, यह अंडोत्सर्ग कराता है, यानी ovulation. Ovulation को हम लोगों ने पढ़ा था Oogenesis में। क्या होता है, ग्राफियन फॉलिकल या मैच्योर फॉलिकल्स के अंदर से सेकेंडरी ऊसाइट का बाहर निकलना, इसी प्रक्रिया को कहते हैं अंडोत्सर्ग या ovulation. तो किसके प्रभाव में होता है, वो वास्तव में LH के प्रभाव में होता है।
समझ में आ रही बात? अब क्या है कि जब अंडोत्सर्ग हो जाता है, यानी कि उस ग्राफियन फॉलिकल्स में से जो सेकेंडरी ऊसाइट है वो बाहर निकल जाता है, उसके बाद जो खाली बचा हुआ भाग है ना ग्राफियन फॉलिकल्स का, उससे निर्माण होता है एक संरचना का जिसका नाम है कॉर्पस ल्यूटियम। इस संरचना को हम लोग देखेंगे अभी आगे जब हम लोग प्रक्रिया को डिस्कस करेंगे आवर्त चक्र के। तो, तो अभी समझिए कि अंडोत्सर्ग में जब सेकेंडरी ऊसाइट ग्राफियन फॉलिकल से बाहर निकल जाता है, उस समय जो ग्राफियन फॉलिकल का बाकी बचा हुआ भाग है उससे एक संरचना निर्मित होती है जिसका नाम है कॉर्पस ल्यूटियम। तो यानी अंडोत्सर्ग के फलस्वरूप क्या होता है, कॉर्पस ल्यूटियम का निर्माण होता है। क्लियर? और ये सब इसी के प्रभाव से हो रहा है, LH के प्रभाव से। LH के प्रभाव से अंडोत्सर्ग हुआ और उसके बाद कॉर्पस ल्यूटियम का निर्माण हुआ। ठीक, अब क्या है कि यह कॉर्पस ल्यूटियम एक हार्मोन स्रावित करता है जिसका नाम है progesteron. अब ये progesteron जो कि स्रावित हुआ है कॉर्पस ल्यूटियम के द्वारा, यह काम क्या करता है? यह काम करता है कि यह FSH तथा LH के सिक्रीशन को रोकता है। अब देखिए FSH और LH कहाँ है? FSH और LH किसके द्वारा स्रावित हो रहे हैं? एंटेरियर पिट्यूटरी ग्लैंड के द्वारा। तो वास्तव में ये progesteron जो कॉर्पस ल्यूटियम द्वारा द्वारा स्रावित हुआ है, यह प्रभावित करता है एंटेरियर पिट्यूटरी ग्लैंड को और उसको रोकता है क्या करने से? इन दोनों को स्रावित करने से, FSH और LH को स्रावित करने से रोकता है। ठीक, जहां पर एक तरफ देख रहे हैं कि estrogen क्या करता है, ये LH को स्रावित करने के लिए प्रेरित करता है उसको, पिट्यूटरी ग्लैंड को। वहीं progesteron जो है वो FSH और LH को स्रावित करने से रोकता है पिट्यूटरी ग्लैंड को, एंटेरियर पिट्यूटरी ग्लैंड को। क्लियर? और साथ ही साथ ये progesteron एक और काम करता है, यह मेंटेन करता है एंडोमेट्रियम को। एंडोमेट्रियम जो कि यूटेरस का आंतरिक दीवार है, उसको यह progesteron बनाए रखता है, मेंटेन रखता है। तो उसको भी यहां लिख देते हैं हम लोग, एंडोमेट्रियम को मेंटेन रखता है। यानी सीधा सा हम कह सकते हैं कि जब तक कॉर्पस ल्यूटियम होगा तब तक progesteron उससे स्रावित होता रहेगा और यह progesteron एंडोमेट्रियम को मेंटेन रखेगा, जो यूटेरस की आंतरिक दीवार है उसको मेंटेन रखेगा, बनाए रखेगा। क्लियर? तो ये तो रहा अंडजनन का हार्मोनल नियंत्रण या आवर्त चक्र का हार्मोनल नियंत्रण भी कह सकते हैं, जिसके अंतर्गत हम लोगों ने ये देखा कि वो कौन-कौन से हार्मोन्स हैं जो अंडजनन को या आवर्त चक्र को नियंत्रित करते हैं। तो देखिए प्रमुख हार्मोन्स कौन-कौन से हैं, दो तो ये हैं एंटेरियर पिट्यूटरी ग्लैंड द्वारा जो दो गोनाडोट्रोपिन हार्मोन निकले हुए हैं, कौन-कौन से, FSH है और LH है। तो उसको अंडरलाइन कर लेते हैं, एक क्या है FSH है और दूसरा है LH जो कि एंटेरियर पिट्यूटरी ग्लैंड से निकले हैं। और उसके बाद दो हार्मोन यहाँ हैं, एक तो जो फॉलिकल से निकल रहे हैं estrogen और दूसरा जो कॉर्पस ल्यूटियम से निकल रहा है वो है progesteron. estrogen और progesteron को ओवेरियन हार्मोन्स भी कहते हैं, क्योंकि ये फॉलिकल्स और कॉर्पस ल्यूटियम ये वास्तव में ओवरी के अंदर ही तो संरचनाएं बन रही है ना, तो इसीलिए इन दोनों को ओवेरियन हार्मोन भी कहते हैं। ठीक, तो यानी दो जो हार्मोन है वो पिट्यूटरी ग्लैंड के हार्मोन और दो जो हार्मोन है वो ओवेरियन हार्मोन, यही चार हार्मोन्स प्रमुख हैं जो इस प्रक्रिया का नियंत्रण करते हैं, अंडजनन का या आवर्त चक्र का। ठीक, हाँ ये भी है हाइपोथैलेमस द्वारा निकला हुआ GnRH, लेकिन जो प्रमुख हैं वो यही चारों हैं। क्लियर है? तो चलिए अब हम लोग आवर्त चक्र को शुरू करते हैं और सबसे पहले आवर्त चक्र के कुछ बेसिक पॉइंट्स को और कुछ फैक्ट्स को डिस्कस करते हैं। तब तक आप लोग इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिए, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। सबसे पहली बात कि आवर्त चक्र कहते किसे हैं, तो पहला पॉइंट उसी के विषय में लिखा गया है कि फीमेल प्राइमेट्स जैसे बंदर, कपि तथा मनुष्य आदि में होने वाले जनन चक्र को आवर्त चक्र यानी menstrual cycle कहते हैं। अब सबसे पहले ये समझिए ये प्राइमेट्स क्या है, तो सिंपल ही है, क्लास मैमेलिया के अंतर्गत जो ऑर्डर प्राइमेट्स आता है ना, यहाँ पे उसी की बात हो रही है। तो ऑर्डर प्राइमेट्स की जो फीमेल हैं उन्हीं में ये देखा जाता है menstrual cycle यानी आवर्त चक्र। ठीक, और कौन कौन आ सकता है उसके अंतर्गत कि बंदर, कपि तथा मनुष्य आदि आ सकते हैं। तो उन्हीं में, उन्हीं के फीमेल में यानी फीमेल प्राइमेट्स में क्या होता है कि होने वाले जनन चक्र को क्या कहते हैं, आवर्त चक्र या menstrual cycle कहते हैं। अब इसको ऐसे समझिए, जनन चक्र को कैसे समझ सकते हैं कि देखिए Oogenesis यानी अंडजनन में उसके अंतर्गत ऐसे बहुत सारे परिवर्तन होते हैं जो एक निश्चित समय अंतराल के बाद फिर से दोहराए जाते हैं, बार बार दोहराए जाते हैं। तो एक निश्चित चक्र में चल रहे हैं ना वो, तो उसी को कहते हैं आवर्त चक्र यानी menstrual cycle. क्लियर है? अब क्या है अगला पॉइंट कि प्रथम ऋतुस्राव यानी फर्स्ट menstruation को रजोदर्शन यानी menarche कहते हैं। यह प्यूबर्टी पर शुरू होता है, प्यूबर्टी यानी यौनारंभ पर शुरू होता है। क्या है कि जो ऋतुस्राव है यानी menstruation जिसे कहते हैं इंग्लिश में, ब्लीडिंग, सिंपल सा समझ सकते हैं, जो ब्लीडिंग होती है ना, तो पहली बार जब हो रहा है ना, पहली ब्लीडिंग जब होती है फीमेल में, तो उसी को क्या कहते हैं, रजोदर्शन यानी menarche कहते हैं। और यह कब शुरू होता है, यह शुरू होता है प्यूबर्टी यानी यौनारंभ आने पर। क्लियर है यहां तक? अगला क्या है कि स्त्रियों में आवर्त चक्र प्रायः 28 से 29 दिनों के अंतराल पर दोहराया जाता है। ठीक, यानी कह सकते हैं कि एक menstrual cycle में कितने, एक menstrual cycle कितने दिन का होता है, 28 से 29 दिन का होता है। या सीधे सीधे ये समझ सकते हैं कि मान लीजिए एक menstruation आया, ब्लीडिंग शुरू हुआ और उस दिन से ठीक 28 या 29 दिन के बाद बहुत सारे परिवर्तन होंगे इस दौरान, उसके बाद फिर से दूसरा menstruation आएगा। तो दो menstruation के बीच में जो भी परिवर्तन आ रहे हैं ना, वो फिर से दोहराए जाएंगे, चक्रीय क्रम में दोहराए जाएंगे। उन्हीं चक्रीय परिवर्तनों को कहते हैं आवर्त चक्र। फिर से समझिए कि दो menstruation के बीच होने वाले चक्रीय परिवर्तनों को, चक्रीय घटनाओं को कहते हैं आवर्त चक्र, menstrual cycle. क्लियर है? अब क्या है कि प्रत्येक आवर्त चक्र के मध्य में एक सेकेंडरी ऊसाइट या ओवम उत्सर्जित होता है, जिसे अंडोत्सर्ग यानी ovulation कहते हैं। अंडोत्सर्ग यानी ovulation को हम लोगों ने बहुत ही अच्छे से समझ लिया था Oogenesis में। क्या होता है, सिंपल ही है कि जब ग्राफियन फॉलिकल के अंदर से सेकेंडरी ऊसाइट बाहर निकलता है, इसी प्रक्रिया को अंडोत्सर्ग यानी ovulation कहते हैं। ठीक, तो आप अब कंफ्यूजन में ये आ सकते हैं कि यहाँ तो दोनों चीजें, दो चीजें लिखी हुई हैं कि सेकेंडरी ऊसाइट या ओवम। तो देखिए वास्तविकता तो यही है कि ग्राफियन फॉलिकल के अंदर से सेकेंडरी ऊसाइट का बाहर निकलना ही अंडोत्सर्ग कहलाता है, लेकिन आपके NCERT में अंडाणु यानी ओवम दे दिया है, इसीलिए यहाँ पे ऑब्लिक लगा करके लिखा गया है। अगर आपको लिखना होगा एग्जाम में आप यही लिखेंगे सेकेंडरी ऊसाइट को। क्लियर है? तो ये पॉइंट क्या कहता है कि वही है कि प्रत्येक आवर्त चक्र के, हाँ, और ये होता कब है कि आवर्त चक्र के मध्य में होता है, बीच में, मतलब 28 दिन का है तो 14वें दिन ये होता है। क्लियर है ना? मतलब प्रायः यही होता है। अब अगला क्या है कि आवर्त चक्र प्रेगनेंसी के दौरान अवरुद्ध रहता है। आवर्त चक्र यानी menstrual cycle प्रेगनेंसी के दौरान अवरुद्ध रहता है। ठीक, उसके बाद क्या है कि आवर्त चक्र लगभग 50 वर्ष की उम्र में बंद हो जाता है, बंद हो जाता है और इसे रजोनिवृत्ति यानी menopause कहते हैं। पॉज का मतलब रुक जाना। ठीक, तो अब यहाँ पे समझिएगा कि हाँ, कहा है कि प्रथम ऋतुस्राव यानी जब स्टार्ट होता है menstrual cycle तो प्रथम ऋतुस्राव जो होता है, पहली बार जब ब्लीडिंग शुरू होती है तो उसे कहते हैं menarche या रजोदर्शन हिंदी में। और जब बंद हो जाता है, परमानेंटली जब बंद हो जाता है यह menstrual cycle, लगभग 50 साल की उम्र में यह परमानेंटली बंद हो जाता है, तो उसे कहते हैं रजोनिवृत्ति यानी menopause. ठीक, इंपॉर्टेंट टर्म है। अगला क्या है कि एक आवर्त चक्र, एक menstrual cycle कितने फेज में कंप्लीट होता है? चार फेज में, यानी एक आवर्त चक्र में चार फेज, चार प्रावस्थाएं होती हैं। कौन कौन से हैं, यहाँ नाम देख लेते हैं पहले। तो पहला है ऋतुस्राव, जिसे रजोधर्म भी कहते हैं, इंग्लिश में कहते हैं menstruation.
ठीक, दूसरा फेज है पुटकीय प्रावस्था या प्रचुरोद्भवन प्रावस्था भी कहते हैं उसे, इंग्लिश हो जाएगा follicular phase या proliferative phase. तीसरा जो फेज है वो है अंडोत्सर्ग, इंग्लिश हो जाएगा ovulation या इसी को ovulatory phase भी कहते हैं। ठीक, और चौथा जो फेज है menstrual cycle का वो है स्रावी प्रावस्था, जिसको इंग्लिश में secretory phase कहते हैं या luteal phase कहते हैं। इसको जनरली luteal phase से ही जाना जाता है चौथे फेज को। ठीक, तो ये चार फेज हैं, घबराने की ज़रूरत नहीं है, अभी ये नाम है, बहुत ही आसानी से इसको हम लोग एक ही बार में समझ में आ जाएगा, टेंशन नहीं लेना है। ठीक, बहुत ही आसानी से समझ लेंगे जब हम लोग इसको एक एक करके बारी बारी से डिस्कस करेंगे, ग्राफ और डायग्राम के द्वारा समझेंगे तो, है ना। तो एक स्क्रीनशॉट लीजिए। तो ये तो रहा आवर्त चक्र यानी menstrual cycle के बारे में कुछ बेसिक पॉइंट्स। अब अगले वीडियो में हम लोग इन चारों प्रावस्थाओं को बारी बारी से डिस्कस करेंगे और एक डायग्राम द्वारा बहुत ही आसानी से इसको समझ लेंगे। ठीक, तो इस वीडियो में फिलहाल यहीं तक, मिलते हैं अगले वीडियो में इन चारों प्रावस्थाओं के डिस्कशन के साथ।